अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। ख़ास beauty k aham raaz। चेहरे पर पिसी हुई जई मलने से मैली से मैली जिल्द भी साफ़ हो जाती है। चेहरे पर फिंसी हो तो बर्फ़ का टुकड़ा लपेट कर फिंसी पर लगा लें। शहद और दूध का मिक्सचर बनाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा साफ शफाफ हो जाता है। दूध में ज़ैतून डालकर पीने से चेहरे की रंगत में निखार आता है। बालों को चमकदार और घना रखने के लिए इन्हें धोने के बाद कच्चे नारियल का तेल लगाएं। नारियल का तेल आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है, इससे बालों की खुश्की भी दूर होती है। चेहरे के बालों को ख़त्म करने के लिए चेहरे के बालों को ख़त्म करने के लिए फटकरी बहुत फ़ायदेमंद है। इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे के बाल कम हो शु-, होना शुरू होंगे और फिर आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएंगे। मतलब अगर आप चेहरे के बालों को ख़त्म करने के लिए किसी होम रेमेडी की तरफ जाना चाहते हैं, कुदरती यानी नेचुरली इनको कम करना चाहते हैं, तो ये आप जो है वो तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं। होंठों को नरम रखने के लिए रात को सोने से पहले नाफ में बादाम या ज़ैतून का तेल लगाएं। फटे होंठों के लिए रोगने बादाम और शहद मिक्स करके होंठों पर रोज़ाना लगाएं। नाखूनों की सफाई के लिए बादाम के तेल में आयोडीन मिलाकर इसमें रुई डुबोकर नाखूनों को साफ़ करें। नाखूनों की चमक के लिए भी ये तरीका बहुत मु-, अच्छा है। हाथों की खूबसूरती के लिए ग्लिसरीन और अर्के गुलाब मिलाकर हाथों का मसाज करें। चिकनी जिल्द पर हर वक्त चिकनाहट रहती है और दूसरी किस्म मसलन खुश्क या नॉर्मल जिल्द पर भी अक्सर चिकनाई आ जाती है। इस चिकनाई को ख़त्म करने के लिए टमाटर का एक टुकड़ा काट कर इस टुकड़े को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए आप चेहरे पर मलें, फिर सादा पानी से धो लें। ना सिर्फ चिकनाई ख़त्म होगी बल्कि चेहरा भी चमक उठेगा। दही का इस्तेमाल चेहरे और बालों के लिए। दही का इस्तेमाल अगर बालों के लिए किया जाए तो इससे सिकरी और खुश्की का ख़ात्मा होता है और अगर शहद में मिलाकर चेहरे पर लेप किया जाए तो झुर्रियों के ख़ात्मे के लिए बहुत मुफीद है और रंगत को भी निखारता है। खूबसूरत जिल्द के लिए खूबसूरत जिल्द के लिए दिन में कम से कम 7 से 8 गिलास पानी ज़रूर पिएं। रंग गोरा करने के लिए पुदीने की पत्तियां लेकर इन्हें उबालें और इन्हें ठंडा करके निहार मुंह पिएं। ताज़ा दूध चेहरे पर लगाने से चेहरे की रंगत निखरती है, यानी आप कच्चा दूध सुबह के टाइम अगर जब आप अगर अपने चेहरे पर इसको लगाते हैं तो इससे आपके रंग साफ शफाफ होता है और दानों के लिए भी बहुत मुफीद है ये। बालों को लंबा और घना करने के लिए दही और अंडे का मिक्सचर बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि अंडे में प्रोटीन्स होते हैं और प्रोटीन्स बालों को जो है बालों के लिए एक अच्छी चीज़ है, फ़ायदेमंद चीज़ है।
खाने में नमक का कम इस्तेमाल पेट की ज़ायद चर्बी को ख़त्म कर देता है। लीमू का रस दाग ख़त्म करने में नहायत मुफीद है। आप क्या कर सकते हैं, एक लीमू को काट कर चेहरे पर हल्का सा मल लें, इससे चेहरे के दाग धब्बे जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं आहिस्ता आहिस्ता। निहार मुँह भुनी हुई सौंफ खाने से पेट और वज़न दोनों कम करने में मदद मिलती है। दो चम्मच कम से कम आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में रखें, फिर चम्मच को उल्टी साइड से 10 मिनट के लिए आंखों पर रखें। इस तरह आंखों को सुकून मिलेगा, सूजन दूर होगी। रात को सोने से पहले ऐसा करने से अच्छी नींद आएगी। एलोवेरा जेल में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाएं, निशान दूर हो जाएंगे। दोनों ही अच्छी चीज़ें हैं चेहरे के लिए। चेहरे पर अगर कोई दाना निकल आए तो इसको फोड़ने या दबा कर निकालने की कोशिश ना करें, क्योंकि इससे चेहरे पर गड़े बन जाते हैं। खुरदरी और खुश्क जिल्द के लिए दूध की बलाई चेहरे पर लगाएं, चेहरा नरमो मुलायम हो जाएगा। फौरी तौर पर ग्लो चाहते हैं तो एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर में थोड़ा सा दूध मिक्स करके 15 मिनट के लिए चेहरे पर लगाएं, फिर ठंडे पानी से धो लें। फौरी तौर पर चेहरा ग्लो करेगा और Skin साफ शफाफ हो जाएगी। अगर चेहरे पर बाल हों तो दही लेकर इसका पानी निचोड़ लें, फिर इसे चेहरे पर लगाएं। 10 से 15 मिनट लगा रहने दें, फिर रगड़ कर उतार दें। इस अमल से आहिस्ता आहिस्ता चेहरे से बालों की अफजाइश कम हो जाएगी। पलकें लंबी और घनी करने के लिए कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। वज़न कम करने के लिए दूध बग़ैर बलाई के इस्तेमाल करें। गाजर और संतरे का जूस रंगत को निखारता है और संतरे का ज़्यादा इस्तेमाल जिल्दी बीमारियों से महफूज रखता है। दूध और शहद को दो दो चम्मच इकट्ठा लेकर चेहरे पर 15 से 20 मिनट तक क्लींजिंग करने से जिल्द को कुदरती निखार मिलता है। अगर चेहरे पर कील मुहासे हों तो एक औंस ग्लिसरीन लेकर दो अदद लीमू निचोड़कर चेहरे पर रोज़ाना लगाइए, फ़ायदा होगा। लीमू को चेहरे पर मलने से चेहरे के बालों का रंग आहिस्ता आहिस्ता हल्का हो जाता है। इसके अलावा मज़ीद टिप्स और रेमेडीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करें, प्यारे प्यारे कमेंट्स करें। शुक्रिया।